हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो शुरू करते हैं आज का एपिसोड। एपिसोड 93 कबीर की असली पहचान। अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि केके और कबीर तो अब किंग के कैद में थे, तो जो वायरस इंडिया पहुँचने वाला था उनको आगे का ऑर्डर देने के लिए कोई भी बाहर नहीं था। ये सारे काम खुद कबीर करता था। वो दिल्ली हर एक को उसका काम कॉल करके समझता था, पर उन लोगों को पिछले आठ घंटों से कोई भी कॉल नहीं आया था, इसलिए सब परेशान थे आगे क्या करना है। एंटीडोट से भरी हुई बड़ी शिप भी इंडिया के अंदर एंटर कर चुकी थी। उसका बॉस बिलाल बस अब अपने अगले ऑर्डर का वेट कर रहा था। वो केके को और अभीर को सौ से ज़्यादा कॉल कर चुका था, पर अभी तक उसके एक भी कॉल का कोई रिप्लाई नहीं आया था। वो बेहद घबरा गया था। इंडिया में क्या हुआ है इस बारे में उसको कोई भी आइडिया नहीं था। उसको कुछ बुरा होने का शक होता है, नहीं तो के के या अभीर उसका कॉल उठने में इतनी देर नहीं करते थे। वो कुछ और सोचता उससे पहले ही उसके शिप को चारों ओर से इंडियन नेवी ने घेर लिया था। अब आगे बिलाल जब अपने शिप को चारों ओर इंडियन नेवी ने घेरा हुआ देखता है तो उसके माथे से पसीना आने लगता है। वो बेहद घबरा गया था क्योंकि उसके पास अब भागने का कोई रास्ता नहीं था, पर वो इसे हार तो मान नहीं सकता था, इसलिए वो अपने लोगों को इंडियन नेवी पर हमला करने का ऑर्डर देता है। थोड़ी ही देर में जहां पर समुद्र में उठ रही लहरों की आवाज़ आ रही थी, वहां इस वक्त गोलियों की आवाज़ गूंजने लगी। दोनों तरफ एक जंग छिड़ चुकी थी। थोड़ी ही समय बाद बिलाल और उसके आदमियों को बंदी बनाया गया। वो लोग इंडियन नेवी के आगे टिक नहीं पाए। बिलाल और उस शिप में जितने भी आदमी बचे थे सबको कैद कर लिया गया था। उसी के साथ उस शिप में जो भी सामान था वो सारा इंडियन आर्मी को सौंप दिया गया था। इसी तरह जिस जिस रास्ते से को लोग वायरस को इंडिया लाए थे उन सबको अलग अलग जगह से पकड़ा गया। सभी को मुंबई में मौजूद इंडियन रॉ और इंडियन आर्मी के सीक्रेट बेस पर ले जाया गया था। अब इंडियन रॉ को आर्मी के पास वायरस और एंटीडोट दोनों ही था। उन लोगों ने ये सब ठीक के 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 मिशन के एक्टिवेट करने के एक दिन पहले किया था। वायरस और एंटीडोट दोनों को ही साइंटिस्ट के पास भेजा गया उनको डिस्पोज करने के लिए, ताकि उसके वजह से किसी को भी कोई हानि न हो अगर ये गलती से भी कीड़े के हाथ में लगे तो। श्रेया को वायरस और एंटीडोट को आर्मी और रॉ ने पकड़ लेने के बारे में पता लगा, जिससे उसकी एक टेंशन तक कम हो गई, पर वो फिर भी अपने उस सपने के बारे में सोचकर परेशान थी जो उसने पाँच दिन पहले देखा था, जिसने उसने वायरस के वजह से लोगों को मौत से जूझते देखा था। इस वजह से वो कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। उसने अपने सीक्रेट विला में बनाई हुई उस हाई टेक लैब में दुनिया के नंबर वन और काबिल दस साइंटिस्ट को हायर किया था। उन लोगों को उसने उस वायरस का तोड़ निकलने को कहा था। उसी के साथ उसने के के ने जो एंटीडोट बनवाया था उसका भी टेस्ट करने को कहा था। साइंटिस्ट ने अपना काम कर लिया था। केके ने बनाया हुआ एंटीडोट की जांच करने के बाद उनको पता चला कि ये इस वायरस पर इतना प्रभावी नहीं है, इससे बस वायरस का असर बस हम कुछ समय के लिए कम कर सकते थे। उसी के साथ उसके साइड इफेक्ट भी बेहद थे, इसलिए वो लोग इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। इसलिए उन दस साइंटिस्ट और उनके नीचे काम करने वाले सौ से ज़्यादा लोगों ने दिन रात जग कर उस वायरस का तोड़ निकाला था। उसका टेस्ट करके उन लोगों ने उसका प्रोडक्शन भी कर दिया था।
इस वक्त श्रेया के सामने वो सारा एंटीडोट मौजूद था। अब बस किसी भी तरह इसको लोगों तक पहुंचना था, जिस अगर वायरस का अटैक अभी नहीं भी हुआ तो भी किसी को कोई प्रॉब्लम न हो और होने के बाद वो वायरस लोगों पर इफेक्ट ही न कर पाए क्योंकि लोगों ने पहले ही इसकी लस ले ली होगी। श्रेया के सामने जो एंटीडोट था, श्रेया को बास कैसे भी करके इसका हर एक इंसान तक पहचाना था, इसलिए वो उसको पानी में मिक्स करके सब तक पूछना चाहती थी। इसलिए उसने और उसके साथियों ने एक प्लान बनाया जिसके मुताबिक वो सब लोग इंडिया के अलग शहरों में जगह से पानी आता था, उस स्रोत में ये एंटीडोट मिक्स कर देने वाले थे, इसलिए सबकी एक अलग अलग टीम बनाकर सबको एक एक शहर दे दिया गया। अब बस वक्त था उनके इस प्लान का अंजाम देने का। इस एंटीडोट को पानी में मिलकर लोगों के उस पानी पीने से कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होने वाला था, बस उनकी प्रतिकार शक्ति बढ़ने वाली थी जिससे वो बीमारियों से और वायरस से लड़ सके, वायरस उन पर इफेक्ट न कर सके। श्रेया ने सबसे छुपकर उस एंटीडोट को और भी पावरफुल बनाने के लिए उसमें अपनी पावर डाल दी थी। अपने आठिया को कम समझकर श्रेया अपने सीक्रेट विला से मेहरा मेंशन आ चुकी थी। अब बस उसके पास एक काम बाकी था, वो ये था कि उसको बनाया हुआ एंटीफाइट को हवा में मिक्स करना था। श्रेया ने साइंटिस्ट ने बनाया हुआ एंटीडोट को अपनी पावर का इस्तेमाल कर उसको ऐसा बनाया था जिससे वो आसानी से हवा में मिक्स हो जाए। अगर किसी को एंटीडोट पानी के जरिए न मिले तो भी उनको हवा में मिक्स हुआ एंटीडोट आसानी से मिल जाए। श्रेया ने इस काम को अंजाम देने के लिए रात का समय चुना। डी के मैंशन डी के मैंशन के बेसमेंट में जहां पर अभीर को बांधा था उस कमरे में शिव और उसके साथ राघव, राहुल और व्हाइट ड्रैगन सेंटर करते हैं। शिव अबीर के सामने एक चेयर पर बैठ जाता है। शिव ने इस वक्त सर से लेके पाँव तक ब्लैक कलर का आउटफिट पहना था। उसके चेहरे पर ब्लैक मास्क था जिसमें एक खास तरह का लोगो था जिससे कोई भी उसको देख के ये आसानी से पहचान जाएगा ये कोई नहीं बल्कि ड्रैगन किंग का लीडर और अंडरवर्ल्ड का बेताज बादशाह जिसको सब किंग के नाम से जाना जाता है, वो है। अबीर को उसको देख के कोई भी हैरानी नहीं हुई क्योंकि वो ये अच्छे से जानता था उसको पकड़कर लेकर आने वाले किंग की सबसे खतरनाक टीम थी। अगर उन लोगों ने उसको पकड़ लिया है तो उसकी मुलाकात किंग से जल्दी ही होने वाली थी और उसको इस बात का कहीं ना कहीं अंदाजा हो चुका था कि किंग को उसकी सच्चाई पता लग चुकी है कि वही असली के के है। इसलिए उसके चेहरे पर इस वक्त कोई भी इमोशन नहीं थे, वो इमोशनलेस चेहरे के साथ वहां पर खड़ा था। पर कोई ये नहीं जान पाएगा कि वो इस वक्त अंदर से कितना डरा हुआ है। उसको अपनी मौत अपने सामने देख रही थी, वो जनता था वो ये से जिंदा बचकर नहीं जा सकता था। उसने सुना था कि अगर कोई गलती से भी किंग के पकड़ में आ जाए और उसका गलत कामों में हाथ हो तो उसको भगवान भी नहीं बचा सकता था। जिसने भी किंग को अपने सामने देखा वो उसके जिंदगी का आखिरी दिन होता था। इसलिए के के अंदर से बेहद डरा हुआ था। तभी उस कमरे में किंग की यानी कि शिव की खतरनाक और जानलेवा आवाज आती है, जो कि अपने सामने जंजीरों से बंदे कबीर उर्फ के के से के रहा था। तो कैसा लग रहा है करण कपूर तुमको किंग के कैद में आके? वैसे मैंने तुम्हारा नाम सही लिया ना क्या करण कपूर? उद्धरण चिन्ह डॉट। किंग के मुंह से अपना असली नाम सुनकर कबीर को थोड़ी हैरानी होती है। वो एक तक किंग के चेहरे को देखने लगता है।
किंग उससे कहता है, ऐसे क्यों देख रहे हो, मुझे तुम्हारी सारी जन्म कुंडली पता है। तुम कबीर उर्फ के के मतलब तुम्हारा असली नाम करण कपूर, जिसने अब तक पचास से भी ज़्यादा वेश बदल लिए हैं और अभी मेरे सामने कबीर के नाम से खड़ा है। वैसे मानना पड़ेगा, अपने सगे भाई को ही मार दिया, उससे पहले उसके असली वारिस यानी कि श्रेया कपूर को मारा, फिर अपने भाई को, वो भी अपने भाई की पत्नी के साथ मिलकर। ओ सॉरी, वो तो तुम्हारी प्रेमिका है ना जिसे तुमने अपने भाई से शादी करने को कहा था। सही कहना मैंने, अब तो तुमको पता चल ही चुका होगा ना कि मुझे तुम्हारी सारी जन्म कुंडली पता है। तो अब हम ये सब छोड़ते हैं, क्योंकि मुझको तुम्हारी इस जन्म कुंडली में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो हम सीधा काम की बात पर आते हैं। उद्धरण चिन्ह डॉट कोष्टक। शिव ने कबीर के सामने ये सब लिए कहा क्योंकि वो ये जानना चाहता था कि आखिर श्रेया कपूर की मौत के पीछे कबीर का हाथ तो नहीं। कबीर अपनी सच्चाई किंग के मुंह से सुनकर थोड़ा हैरान हुआ, पर जब किंग ने उसको श्रेया कपूर की मौत का जिम्मेदार ठहराया था ये सही नहीं था। उसको इस बारे में कुछ भी पता नहीं था। ये तो उसकी बेटी यानी कि आराधना और उसकी बेटी रिया कपूर ने अपने बॉयफ्रेंड के साथ मिलकर श्रेया को मारा था, उन्हें बस अपने भाई को मारा था। कबीर को किंग को खुद को श्रेया का हत्यारा सुन के अच्छा नहीं लगा। उसका एक उसूल था, जो भी काम उसने किया था वो सब डंके की चोट पर किया था और अगर कोई काम उसने नहीं किया होता तो वो उसका क्रेडिट खुद नहीं लेता था। वैसे तो वो श्रेया को अपने रास्ते से हटाना चाहता था, पर ये बस वो चाहता था, पर असल में उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया था। कबीर किंग की तरफ देखकर कहता है, किंग अपने जो भी कहा मेरे बारे में वो सब सच है, पर एक बात को छोड़कर मेरा अपने भाई की बेटी श्रेया की मौत के पीछे कोई हाथ नहीं है। मैं मेरे किया हुए हर एक काम को डंके की चोट पर कबूल करता हूँ, पर श्रेया की मौत में मेरा कोई हाथ नहीं है। कबीर ने बस इतना ही कहा होगा कि राघव उससे कहता है, हाँ मान लिया तुमने आलोक कपूर की बेटी श्रेया को नहीं मारा, पर इससे तुम्हारे गुनाह कम नहीं होते। राहुल किंग से कहता है, किंग हम इससे बातें ही क्यों कर रहे हैं, सीधा इसको इसके किए की सजा देते हैं। उद्धरण चिन्ह डॉट। राहुल की बात पर किंग कुछ नहीं कहता, वो बिना एक्सप्रेशन के कबीर को घूर रहा था। इस वक्त उसके मन में क्या चल रहा है ये पता लगाना मुश्किल था। किंग कबीर से कहता है, तुमने क्या किया क्या नहीं इस बात से मुझे कोई लेना देना नहीं है, पर तुमने इंडिया पर अपनी बुरी नज़र डाली, ये अच्छा नहीं किया। बीस साल पहले गए थे न तुम इंडिया छोड़कर, तो फिर वापस क्या आ गए? तुमको तो यूएसए की सिटीजनशिप भी मिल गई थी। उद्धरण चिन्ह डॉट। वो इतना ही कहता है और राहुल को कुछ इशारा करता है, जिसे समझकर राहुल जल्दी अबीर के पीछे लगे हुए बटन में से एक बटन दबा देता है। उसके बाद वो शिव के पास आके खड़ा हो जाता है। शिव अपने हाथ में मौजूद रिमोट का रेड बटन दबा देता है, जिसके दबाते ही कबीर पर गर्म पानी गिरने लगता है, जिससे कबीर की चीख निकल जाती है। गर्म पानी पड़ने से अबीर की पूरी स्किन लाल हो गई थी। गर्म पानी से उसकी स्किन लहू लुहान हो गई थी। शिव जब कबीर की तरफ देखकर सेटिस्फाइड हो जाता है, तब वो गर्म पानी बंद कर देता है। उसके बाद वो कबीर की तरफ देखकर कहता है, तुमको क्या लगता है तुमको मैं इतने आसानी से मौत से दूंगा? तो तुम गलत हो, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। मैं तो तुमको तड़पा तड़पा कर मारूंगा, जिससे तुमको अपने किए गए हर एक गलत काम के लिए पछतावा हो।
उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात सुनकर कबीर जो पहले ही अपने दर्द को जैसे तैसे बर्दाश्त करने की कोशिश कर रहा था, किंग की बात सुनकर उसकी रीढ़ की हाड़ी कांप जाती है। उसकी बॉडी डर के वजह से कांपने लगती है। कबीर कुछ सोचने के हालत में ही नहीं था, तभी उसके कान में शिव यानी कि किंग की आवाज़ आती है जिसे सुनकर उसकी आंखें फैल जाती है। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, आप सबको आज का एपिसोड कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताना। कल मिलते हैं फिर एक नए एपिसोड के साथ। आगे क्या होगा जानने के लिए ज़रूर सुनिए कल का episode. Friends thank you for watching. Episode 94 Abir और केके का अंत, कला साया। अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि शिव अपने हाथ में मौजूद रिमोट का रेड बटन दबा देता है, जिसके दबाते ही कबीर पर गर्म पानी गिरने लगता है, जिससे कबीर की चीख निकल जाती है। गर्म पानी पड़ने से अबीर की पूरी स्किन लाल हो गई थी, गर्म पानी से उसकी स्किन लहू लुहान हो गई थी। शिव जब कबीर की तरफ देखकर सेटिस्फाइड हो जाता है, तब वो गर्म पानी बंद कर देता है। उसके बाद वो कबीर की तरफ देखकर कहता है, तुमको क्या लगता है तुमको मैं इतने आसानी से मौत से दूंगा? तो तुम गलत हो, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। मैं तो तुमको तड़पा तड़पा कर मारूंगा, जिससे तुमको अपने किए गए हर एक गलत काम के लिए पछतावा हो। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात सुनकर कबीर जो पहले ही अपने दर्द को जैसे तैसे बर्दाश्त करने की कोशिश कर रहा था, किंग की बात सुनकर उसकी रीढ़ की हाड़ी कांप जाती है। उसकी बॉडी डर के वजह से कांपने लगती है। कबीर कुछ सोचने के हालत में ही नहीं था, तभी उसके कान में शिव यानी कि किंग की आवाज़ आती है, जिसे सुनकर उसकी आंखें फैल जाती है। शिव कबीर की तरफ देखकर उसको एक किलिंग स्माइल देता है। उसके बाद राहुल को कुछ इशारा करता है। राहुल किंग का इशारा समझकर ड्रैगन आर्मी के गार्ड को कबीर को एसिड से बारे कंटेनर में डालने को कहता है। कबीर तो राहुल की बात सुनकर ही उसके हाथ पाँव सन पड़ गए थे। वो पहले ही बेहद पीड़ा में था, अब जो भी उसके साथ होने वाला है बे सोचकर ही वो पहले से ज़्यादा डर गए और अब तो उसका शरीर थोड़ी देर पहले जितना कांप रहा था उससे ज़्यादा अब कांपने लगा था। वो किंग की तरफ देखकर उसको ये न करने की भीख मांग रहा था। वो खुद को बचाने के लिए उससे जो कुछ भी हो सके वो कर रहा था। अभी वो पहले की तरफ अभिमानी नजर नहीं आ रहा था। कबीर के किंग के सामने गिर गिरने से किंग उस पर रत्ती बार भी दया नहीं आई और नहीं इस रूम में मौजूद किसी भी इंसान को उस पर तरस आया, क्योंकि सब उसके कारनामों से अच्छी तरह से वाकिफ थे और कहीं ना कहीं वो लोग ये भी जानती थे अगर आज ये जिंदा बच गया तो ये फिर से चांद पैसे के लिए इंडिया पर हमला कर देगा। इसलिए किसी को भी उसके यूं गिर गिरने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। राहुल का ऑर्डर मानकर वहां पर मौजूद दो गार्ड अबीर को ले जाके उसी रूम में मौजूद कंटेनर में बांध देते हैं। उसके बाद वो कांच का कंटेनर का डोर बंद करके उसके साइड में लगा हुआ रेड बटन ऑन करते हैं। जैसे ही वो बटन ऑन होता है वैसे ही कबीर के ऊपर एसिड की बूंदें गिरने लगती हैं।
जिसे अबीर की भयानक चीखें उस रूम में गूंज जाती है। सामने का नज़ारा इतना खतरनाक था पर उस रूम में मौजूद किसी भी इंसान के चेहरे पर डर या फिर और कोई इमोशन नज़र नहीं आ रहा था। जैसे ये सब उन सब के लिए आम सी बात हो, और ये सही भी था, वो लोग तो इससे भी खतरनाक टॉर्चर अपने सामने होते हुए देख चुके थे और वो खुद भी लोगों को टॉर्चर करते थे जो बुरे काम करते थे। बीतते वक्त के साथ एसिड कबीर के शरीर पर तेजी से पड़ने लगा था। कबीर की पूरी स्किन एसिड के वजह से गलने लगी थी, साथ में उसकी चीखें भी तेज हो रही थी। धीरे धीरे कबीर के शरीर ने उसका साथ छोड़ दिया, उसकी चीखें भी शांत हो गई थी। कबीर इस दुनिया को अलविदा कह चुका था। उसकी पूरी बॉडी एसिड के प्रवाह से गल गई थी। उसके बॉडी का कोई नामो निशान ही नहीं बचा था। कबीर के मरने के बाद किंग और उसके साथ सभी उस रूम से बाहर चले जाते हैं। दूसरे रूम में केके को बेहद ही बुरी तरह से टॉर्चर किया था। वैसे केके नहीं, वो कबीर था जिसने केके के कहने पर उसका वेश लिया था। उसको अभी हम के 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 ही कहते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। कोष्टक डॉट के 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 शरीर पर जगह जगह पर चली के निशान थे, साथ में हॉन्टर के निशान भी थे जिनसे अभी भी खून निकल रहा था। उसकी हालत अदमारी सी हो गई थी। उसको अब तक जिंदा रखा था क्योंकि किंग को उससे कुछ जानना था। किंग को अच्छी तरह से पता था अबीर तो अपना मुंह खोलने वाला नहीं था, इसलिए उसने उससे कुछ नहीं पूछा। उसके पास उसको जो जानना था या जो इन्फॉर्मेशन चाहिए थी उसके लिए केके था ही। किंग उस रूम में एंटर करके सीधा केके को जिस चेयर से बंधा था उसके सामने बैठ जाता है। केके को जब अपने सामने किसी का बैठे होने का एहसास होता है तो वो अपनी आंखें खोलकर उसकी तरफ देखता है और जैसे ही उसके सामने शिव का मास्क से ढका चेहरा आता है, जिसे देखकर केके बेहद डर जाता है। वो हकलाते हुए कहता है, किंग अंडरवर्ल्ड का बेताज बादशाह। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव उसकी तरफ देखकर उसको एक डेविल स्माइल पास करके कहता है, हाँ तुम्हारा मालिक बॉस जो भी है वो तो अब रहा नहीं। अब मैं तुमसे जो भी पूछने वाला हूँ उस सब का जवाब सीधे सीधे देना और वो भी सच, नहीं तो तुम्हारी वो हालत कर दूंगा कि तुम अपने जन्म लेने पर पछतावा करने लगोगे। उद्धरण चिन्ह डॉट। ये सब शिव ने बेहद खतरनाक तरीके से कहा था जिससे के के की हालत बेहद खराब हो गई थी। उसका पूरा शरीर डर से कप रहा था। उसके मुंह से शब्द ही नहीं निकल रहे थे, वो बस अपना सिर हाँ में हिला देता है। किंग उसके जैसे करने पर अपने चेहरे डेविल स्माइल लाकर उसे कहता है, ये को तुम इंडिया पर वायरस का एटक करने जा रहे हो, ये किसके कहने पर कर रहे हो? तुम या वो तुम्हारी पहचान से इंडिया में एक साल से रह रहा तुम्हारा बॉस, उसके अकेले की बस की तो ये बात नहीं है। इसलिए सच सच बताओ कौन है जो तुम लोगों की मदद कर रहा है और अभी भी अंधेरे में ही है। उद्धरण चिन्ह डॉट। के के शिव की बात सुनकर अपना थूक निगल कर उससे कहता है कि किंग, मैं ज़्यादा तो कुछ नहीं जानता, पर मैंने एक बार बॉस से मून से सुना था इन सब के पीछे आईएसआई का हाथ है। उनने इस काम के लिए बॉस को ढेर सारे पैसे दिए हैं और अगर इस काम में बॉस कामयाब होते हैं तो उनको उनकी संगठन यानी कि आईएसआई में अच्छी पोस्ट मिलेगी।
जिसके लालच में आकर बॉस ने ये मिशन हाथ में लिया है। उद्धरण चिन्ह डॉट के के इतना कहकर चुप हो जाता है। के के की बात सुनकर शिव के चेहरे के एक्सप्रेशन में कुछ भी बदलाव नहीं हुआ, पर बाकी लोगों ने जब इन सब में आईएसआई का इन्वॉल्वमेंट के बारे में सुना तो उनके चेहरे पर थोड़ी चिंता की लकीरें दिखाई देने लगी। पर यह सब बस कुछ पल के लिए था। शिव ने के के से उसको जो जानकारी चाहिए वो सब निकल दी। उसके बाद वो उस रूम से बाहर चला गया और बाकी का सब व्हाइट ड्रैगन को संभलने को कहा। व्हाइट ड्रैगन के मेंबर भी संभलने का मतलब अच्छे से समझ गए थे, इसलिए वो के के को भी उसके बॉस के पास बजने की तैयारी ही, क्योंकि उनके मुताबिक अपने मातृभूमि से गदरी करने वालों की सजा सिर्फ मौत ही है, उसके अलावा कोई भी सजा उनके सामने छोटी है। शिव बेसमेंट से सीधा आर्मी और रॉ का को कंबाइन हेड क्वार्टर था वहां पर चला गया। शिव जब कबीर को सजा दे रहा था तब श्रेया वहीं पर मौजूद थी, वो सब अपने आंखों से देख रही थी। उसने उस रूम में जो भी हुआ वो सब अपने आंखों से देखा था। उसके ये बात पता चल चुकी थी कि कबीर उर्फ के के का उसके मौत में कोई भी हाथ नहीं था। साथ में उसके सामने ये भी सच्चाई आ गई थी कि कबीर उर्फ के के और कोई नहीं बल्कि उसके डैड का सगा भाई है। जब उसने ये सुना कि उसने उसके डैड को साजिश के तहत मार डाला तो उसको बेहद गुस्सा आ गया था। वो उसको अपने हाथों से जन से मरना चाहती थी, पर जब उसकी नज़र शिव पर गई तो उसको पता था शिव इसको जिंदा नहीं छोड़ने वाला, तो वो उसे अपने हाथ से मरने का ख्याल छोड़ देती है। पर कबीर को जब एसिड के कंटेनर में रखा था तब वो रेड बटन श्रेया ने ही ऑन किया था। इस बारे में उस गार्ड को भी एहसास नहीं हुआ था। श्रेया कबीर के दर्दनाक मौत के बाद वहां से चली गई थी, पर उसने वहां शिव के मुंह से जब श्रेया कपूर यानी कि अपने पिछले जन्म का नाम सुना तो वो हैरान हो गई थी और वो इसी बारे में सोच रही थी कि आखिर शिव उसके हत्यारों को क्यों ढूंढ रहा है, वो उसको कैसे जानता है। उसने अपना नाम जब उसके मुंह से सुना तब उसने शिव के चेहरे पर अलग ही एक्सप्रेशन नोटिस किए थे, जिससे वो और भी परेशान हो गई थी। उसको कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। रात का वक्त, आसमान में एक साया ब्लैक कपड़े पहने हुए आसमान में तेज से एक जगह से दूसरी जगह जा रहा था। वो जिस भी जगह से जाता उसके पीछे एक पीली रोशनी दिखाई देती जो कि कुछ सेकंड के बाद ही गायब हो जाती थी। वो साया ने कुछ हो घंटे में पूरे इंडिया का चक्कर मार डाला था। उसके पीछे जो पीली रोशनी निकल रही थी जो कुछ ही सेकंड बाद आसमान में ही कहीं गायब हो गई थी। उसके बाद इंडिया का वातावरण पूरी तरह से बदल गया था। हर तरफ एक अलग ही तरह की पॉजिटिव एनर्जी महसूस हो रही थी। वातावरण में हुए अचानक इस बदलाव से हर कोई हैरान था और साथ में खुश भी। लोगों को ताज़ी हवा में सांस लेने के बाद एक अलग ही सुकून और अपने अंदर पॉजिटिव एनर्जी का एहसास हो रहा था। जो लोग तक हरे काम से घर आए थे उनकी थकान पल बारे में गायब हो गई थी। सब चैन की नींद सो रहे थे। प्राणी, पक्षी, सब जानवर भी इस वातावरण में आए बदलाव से खुश थे।
सब जगह फैली हुई पॉजिटिव एंट्री से हर कोई आज की रात अपना दुख दर्द भूलकर सुकून की नींद सो रहा था। किसी को किसी बात की कोई चिंता, परेशानी नहीं थी। सबको एक अलग ही सुकून की अनुभूति हो रही थी। ये सब इंडिया में जो रहा था, जिसके बारे में कोसों किलोमीटर दूर एक काले साय को भी पता चल गया था। उसको जब इस बारे में पता चला तो उसके आसपास के वातावरण में अचानक बेहद बड़ा बदलाव होने लगा था। उसके आसपास इस वक्त कोई नहीं था या यूँ कहे किसी की भी उसके पास जाने की हिम्मत ही नहीं थी। सब उस साय से आ रहे डेंजरस वाइब से उससे काफ़ी दूर खड़े थे। सब लोग उसके गुस्से से डरे हुए थे। वो काला साया जब अपने गुस्से को कंट्रोल न कर सका तो वो ज़ोर से चीखने लगता है। उसकी चीख इतनी तेज थी कि कोई बहरा भी हो सकता था। साथ में उसकी चीख से उसके गुस्से का अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि वो इस वक्त इंडिया में हुए इस बदलाव से कितना गुस्से में था या कोई और ही बात थी उसके परेशानी की। ये हम अगले छोटे में देखेंगे। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, आप सबको आज का एपिसोड कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताना। कल मिलते हैं फिर एक नए एपिसोड के साथ। आगे क्या होगा जानने के लिए ज़रूर सुनिए कल का episode. Friends, thank you for watching. Episode 95 पुनर्जन्म। अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि ये सब इंडिया में जो रहा था, जिसके बारे में कोसों किलोमीटर दूर एक काले साय को भी पता चल गया था। उसको जब इस बारे में पता चला तो उसके आसपास के वातावरण में अचानक बेहद बड़ा बदलाव होने लगा था। उसके आसपास इस वक्त कोई नहीं था या यूँ कहे किसी की भी उसके पास जाने की हिम्मत ही नहीं थी। सब उस साय से आ रहे डेंजरस वाइब से उससे काफ़ी दूर खड़े थे। सब लोग उसके गुस्से से डरे हुए थे। वो काला साया जब अपने गुस्से को कंट्रोल न कर सका तो वो ज़ोर से चीखने लगता है। उसकी चीख इतनी तेज थी कि कोई बहरा भी हो सकता था। साथ में उसकी चीख से उसके गुस्से का अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि वो इस वक्त इंडिया में हुए इस बदलाव से कितना गुस्से में था। शिव की कार एक चौबीस ऊँची बिल्डिंग के सामने आके रुक जाती है। उसके साथ उसका असिस्टेंट राघव भी था। दोनों ने अपना चेहरे पर ब्लैक मास्क लगाया था, सिर पर ब्लैक कैप और आँखों पर ब्लैक गॉगल पहने थे, जिससे उनकी असली चेहरा छुप गया था। कोई भी उन दोनों को पहचान नहीं सकता था। शिव और राघव कार से उतरकर इस बिल्डिंग के अंदर चले जाते हैं। इस बिल्डिंग में आर्मी और रॉ का सीक्रेट और खुफिया हेडक्वार्टर था। ये उस बिल्डिंग के नीचे बने बेसमेंट में था। वहाँ पर पहुँचना हर किसी के बस की बात नहीं थी। बेसमेंट में जाने के लिए बेहद सारी सिक्योरिटी और स्कैनिंग से गुजरना पड़ता था। शिव और राघव उस बिल्डिंग में बने स्पेशल लिफ्ट में चले जाते। लिफ्ट में जाके अपना स्पेशल कार्ड स्वाइपने के बाद वो लाइफ अपने आप नीचे बेसमेंट में जाने लगती है। बेसमेंट पहुँचने के बाद शिव और राघव उस लिफ्ट से उतर कर आगे बढ़ते हैं तो उनके सामने एक बड़ा डोर दिखाई देता है। राघव उस डोर के साइड में लगा एक छोटा सा बटन दबाता है। किसे उनके सामने एक स्क्रीन आती है जिसमें पासवर्ड, आई स्कैनिंग टर्म का ऑप्शन दिखा रहा था। शिव उन सब फॉर्मेलिटी को पूरा करके एंटर बटन दबाता है।
उसके ऐसा करते ही वो डोर खुल जाता है। डोर ओपन होने के बाद शिव और राघव उसके अंदर एंटर करते हैं तो उनके सामने और एक डोर दिखाई देता है, जो कि एक पासवर्ड से खुलता है। राघव उसने पासवर्ड टाइप करके उस डोर से अंदर एंटर करते हैं। ऐसे ही उन लोगों को हेडक्वार्टर के मैं ऑफिस में पहुंचने के लिए और पांच डोर से होकर गुजरना पड़ता है। ही एक डोर नहीं अलग अलग पासवर्ड लगा था। लास्ट डोर के ओपन होते ही उनके सामने एक बड़ा सा हॉल दिखाई देता है, जिसमें बेहद सारे लोग कंप्यूटर पर काम कर रहे थे। सब अपने अपने काम में बिजी थे। शिव और राघव उन सब के बीच से होते हुए रॉ चीफ के केबिन की तरफ चला जाता है, जहां पर रॉ चीफ और आर्मी चीफ दोनों ही उसका इंतजार कर रहे थे और उनके साथ ही मिलिट्री और रॉ के कुछ बड़े ऑफिसर वहां पर मौजूद थे। सबको इंतजार था शिव का और उनका इंतजार खत्म होता है जब वो सब रूम का डोर ओपन होता देखते हैं और उस डोर से शिव और उसके पीछे राघव एंटर करता है। शिव के वहां आते ही सब अपनी अपनी चेयर से खड़े हो जाते हैं। सबके दिल में शिव के लिए एक अलग ही जग थी। आज तक शिव ने को भी ऑपरेशन किए थे, वो बेहद खतरनाक थे। शिव ने खतरनाक और नामुमकिन लगने वाले हर एक ऑपरेशन को अपने सूझबूझ और मेहनत से सक्सेसफुल किया था। शिव वहां मौजूद सबका आइडियल था। उन लोगों को शिव के असली पहचान के बारे में कुछ भी नहीं पता था, ये तक उनको उसका असली चेहरे के बारे में भी कुछ नहीं पता था, पर फिर भी उसको बेहद सम्मान करते थे। शिव उस रूम में एंटर करके सीधा अपने सीट पर बैठ जाता है। उसके बैठते ही सब अपने अपने चेयर पर बैठ जाते हैं। राघव शिव की साइड वाली चेयर पर बैठा था। शिव के सामने आर्मी चीफ और रॉ चीफ बैठे थे। शिव बिना समय गवाए सीधे पॉइंट पर आता है। शिव अपने साथ लाए हुए डॉक्यूमेंट्स को आर्मी चीफ और रॉ चीफ के आगे रख देता है। रॉ चीफ और आर्मी चीफ एक नज़र अपने सामने डॉक्यूमेंट्स और उसके बाद शिव की तरफ देखते हैं। शिव उनकी तरफ देखकर कहता है, इस फाइल में इन सारे ऑफिसर और पॉलिटिशियन के नाम विद सबूत है जो कि इस मिशन में शामिल थे, जिन लोगों ने चंद पैसों के लिए अपने देश और खुद का ईमान बेच दिया है। अब इनका क्या करना है ये आप लोग अच्छे से जानते हो। इतना कह के वो राघव की तरफ देखता गई और उसको कुछ इशारा करता है। उसका इशारा समझ के राघव अपने साथ लाई हुई एक फाइल और पेनड्राइव टेबल पर रख देता है। शिव आगे कहता है, इस मिशन के पीछे आईएसआई का हाथ था और उसने सारे सबूत हैं जो इस बात को साबित करते हैं। के के को मैंने उसके लिए की सजा दी है और इस वक्त आईएसआई का एक लीडर इंडिया में मौजूद है। शायद अब तक उसको इस मिशन के फेल होने की बात पता चल चुकी होगी और वो बेहद ही बौखला गया है। मेरे आदमी उसकी लोकेशन कुछ ही देर में भेज देंगे, आगे क्या करना है आप लोगों देखो। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव इतना कहकर वहां मौजूद सबको एक नज़र देखकर अपनी चेयर से उठकर वहां से चला जाता है। उसने किसी को कुछ कहना जा मौका नहीं दिया। वहां मौजूद किसी भी इंसान को बुरा नहीं लगा क्योंकि अब सबको शिव के इस तरह के बेच की आदत हो चुकी थी। वो सीधा अपने काम की बात करता, ज़्यादा किसी से बात नहीं करता था और उसके पास का ऑरा ऐसा था कि सब उससे दूर ही रहते थे।
शिव के वहाँ से जाने के बाद वहाँ मौजूद सभी ने शिव ने उनको जो फ़ाइल दी थी उसको देखने के बाद उन लोगों ने उन सभी गवर्नमेंट ऑफिसर की सस्पेंड करने की और उसके बाद अनवर मुकदमा लगने की नोटिस जारी करते साथ में जो भी पॉलिटिशियन इसमें शामिल थे उनके खिलाफ भी नोटिस जाती की गई थी, उनमें से कोई भी आगे इलेक्शन नहीं लड़ सकता था। शिव हेड क्वार्टर से निकलकर सीधा मेहरा विला चला गया। उसको श्रेया की याद आ रही थी, वो जल्दी से उसको अपने सामने देखना चाहता था। अभी सुबह के चार बजे थे। शिव की कार तेज़ी से मेहरा विला की तरफ़ जा रही थी। राघव पहले ही दूसरी कार से वहाँ से अपने फ्लैट के लिए निकल गया था। शिव अपनी आँखें बंद करके कार की बैक सीट पर बैठा था। इस वक्त उसके मन में क्या चल रहा है ये बता पाना मुश्किल था। उसके चेहरे पर कोई हाव भाव नहीं थे। शिव ने कार में बैठते ही अपने चेहरे पर लगाया हुआ मास्क निकल दिया था। इस वक्त उसका हैंडसम चेहरा कार में पड़ती स्ट्रीट लाइट में आसानी से देखा जा सकता था। शिव अपनी आँखें बंद करता है तो उसके सामने श्रेया का खूबसूरत चेहरा दिखाई देता है, जिसे देख के उसके चेहरे पर अपने आप मुस्कान आ जाती है। वो अपने मन में ही कहता है, जान मैंने एक बार आपको खो दिया है पर इस बार नहीं। मैं जानता हूँ तुम मेरी श्रेया हो। मैं जानता ही नहीं, मुझे पूरा यकीन है। पहले तो मुझको ये यकीन करना आसान नहीं था क्योंकि मैंने तुम्हारी डेड बॉडी खुद अपनी आँखों से दिल्ली थी। आज भी मुझे इस बात का पछतावा है, अगर मैंने पहले ही तुमको अपने दिल की बात बताई होती तो ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन जब मैंने श्रेया मेहरा को देखा तो मुझे उसको देखने से मुझे लगा कि आप ही मेरे सामने हो। उसकी हर एक हरकत बातें आपसे मैच होती थी। पर जब मैंने उसके बारे में पता किया तो मुझे पता चला कि जिस वक्त आपकी डेथ हो गई थी उसी वक्त उसकी बंद पड़ी हुई सांस चलने लगी थी। पहले तो मैं पुनर्जन्म पर विश्वास नहीं करता था, पर जब ये सब मेरे साथ हुआ तो मुझे यकीन हो गया है पुनर्जन्म होता है, ये सच है, और उसके सबूत खुद मैं और मेरी जान है। उद्धरण चिन्ह डॉट। हमारा प्यार हर एक जन्म में अधूरा रह गया है, पर इस जन्म में नहीं, मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा। पिछले जन्म में मैंने आपको बेहद ढूँढने की कोशिश की और आप मुझे मिली ही नहीं, और जब मिली तो आपकी शादी किसी और से हो रही थी। मैं कैसे आपको किसी और का होने देता, इसलिए मैंने तुमको शादी से किडनैप करने का पूरा प्लान बनाया था, पर उससे पहले ही उन लोगों ने तुमको जान से मर डाला। मैं उस वक्त जीते जी मर गया था जब मुझको ये सब पता चला, पर तभी मुझे एक साध्वी ने बताया आपने बस एक शरीर को त्याग दिया है और आप अब भी जिंदा हो किसी और शरीर में, जिसे सुनकर आपको पता है मैं कितना खुश हो गया था। उसके बाद मेरी मुलाकात श्रेया मेहरा से हुई, जिसके शरीर में तुम्हारी आत्मा थी। मैं तुमको देखकर ही पहचान गया था। मैंने उस बार कोई देरी ना करते हुए सीधा तुमको प्रपोज किया और आप मन भी गई हो। मुझे पता है तुम अब जल्दी ही अठारह की हो जाएगी, उसके बाद मैं जल्दी ही तुमको अपना बनूँगा, हम जल्दी ही शादी करेंगे, मैं तुमसे अब और दूर नहीं रह सकता हूँ। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव अपने मन इतना खुद से ही कहता है और कुछ सोचकर उसके एक्सप्रेशन बदल जाते हैं। वो अपनी आँखें खोलकर बाहर रास्ते पर देखता है और खुद से ही कहता है, जान खतरा हमारे और तेजी से बढ़ रहा है, इसलिए मुझे कुछ भी करके जल्दी से आपसे शादी करनी है।
उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव ये खुद से ही कहता है, इस वक्त उसके चेहरे पर एक अलग ही जुनून दिखाई दे रहा था। श्रेया इस वक्त अपने बेड पर लेटी हुई थी, उसके चेहरे पर नींद का कतरा भी नहीं था, वो किसी सोच में गुम थी। श्रेया अभी कुछ ही समय पहले अपने रूम में आई थी, उसने अपने प्लान के मुताबिक वायरस का तोड़ यानी एंटीडोट को हवा में फैला दिया था और अब तक तो एंटीडोट हर एक इंसान के अंदर जा भी चुका था। पर जब से श्रेया वापस अपने रूम में आई थी, उसको एक अलग ही बेचैनी महसूस हो रही थी, कुछ बेहद बुरा होने वाला है। श्रेया जैसे ही अपनी आंखों को बंद करती, उसके आंखों के सामने उसने सपने में देखा वो लाल आंखें आ जाती है, जिसमें सब कुछ राख में मिलने का जुनून था। श्रेया अपने ही सोच में गुम थी कि तभी कोई उसके रूम में बालकनी से एंटर करता है और उसके पास बेड पर लेट जाता है। श्रेया अपने सोच में इतनी गुम हो गई थी कि उसको इस बात का एहसास ही नहीं हुआ कि कोई उसके रूम में एंटर करके उसके बेड पर लेटकर उसको ही प्यार से निहार रहा है। श्रेया के रूम में आने वाला कोई और नहीं बल्कि शिव ही था। वो जब देखता है श्रेया किसी ख्याल में गुम है, उसको उसके आने की कोई खबर ही नहीं है। शिव को श्रेया को देखकर कुछ शरारत सूझती है। वो अपने चेहरे पर शरारती मुस्कान लेकर श्रेया के कान के पास जाके कुछ कहता है, जिसे सुनकर श्रेया की आंखें हैरानी से बड़ी हो जाती है। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, आप सबको आज का एपिसोड कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताना। कल मिलते हैं फिर एक नए एपिसोड के साथ। आगे क्या होगा जानने के लिए ज़रूर सुनिए कल का episode. Friends, thank you for watching. Episode 96 Shreya के डैड का सच। अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि पर जब से श्रेया वापस अपने रूम में आई थी, उसको एक अलग ही बेचैनी महसूस हो रही थी, कुछ बेहद बुरा होने वाला है। श्रेया जैसे ही अपनी आंखों को बंद करती, उसके आंखों के सामने उसने सपने में देखा वो लाल आंखें आ जाती है, जिसमें सब कुछ राख में मिलने का जुनून था। श्रेया अपने ही सोच में गुम थी कि तभी कोई उसके रूम में बालकनी से एंटर करता है और उसके पास बेड पर लेट जाता है। श्रेया अपने सोच में इतनी गुम हो गई थी कि उसको इस बात का एहसास ही नहीं हुआ कि कोई उसके रूम में एंटर करके उसके बेड पर लेटकर उसको ही प्यार से निहार रहा है। श्रेया के रूम में आने वाला कोई और नहीं बल्कि शिव ही था। वो जब देखता है श्रेया किसी ख्याल में गुम है, उसको उसके आने की कोई खबर ही नहीं है। शिव को श्रेया को देखकर कुछ शरारत सूझती है। वो अपने चेहरे पर शरारती मुस्कान लेकर श्रेया के कान के पास जाके कुछ कहता है, जिसे सुनकर श्रेया की आंखें हैरानी से बड़ी हो जाती है। अब आगे श्रेया शिव की आवाज़ से अपने होश में आती है और बड़ी बड़ी आंखें करके उसकी तरफ देखने लगती है। शिव को इस वक्त उस पर बेहद प्यार आ रहा था। श्रेया इस वक्त बेहद क्यूट और खूबसूरत लग रही थी। शिव बिना किसी बात की परवाह करे अपने होठों को उसके होठों पर रख देता है। श्रेया शिव के इस सडन एक्शन से पहले तो शौक हो जाती है, पर बाद में होश आकर वो भी शिव का साथ देने लगती है। शिव उसका साथ पाकर अपनी किस को पेशनेट किस में बदल देता है। अगली सुबह सुबह के पाँच बजे शिव और श्रेया एक दूसरे को हक करके सो रहे थे। इस वक्त दोनों के चेहरे पर सुकून नजर आ रहा था।
थोड़ी देर बाद शिव अपनी आंखें खोलता है तो उसकी नज़र अपनी बाहों में किसी बिल्ली के बच्चे की तरह सो रही श्रेया पर पड़ जाती है, जिसे देख शिव के चेहरे पर प्यारी सी स्माइल आ जाती है। शिव उसके माथे पर किस करके खुद से ही कहता है, आज की सुबह सबसे खूबसूरत है, मैं जब भी अपनी आंखें खोलूं तो सबसे पहले मुझे मेरी जान का ही चेहरा देखना है। कोई बात नहीं, ये भी जल्द हो जाएगा, तुम्हारे अठारह बर्थडे के बाद मैं तुमसे शादी कर लूंगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव के चेहरे पर प्यारी स्माइल थी। शिव श्रेया को अच्छे से ब्लैंकेट से कवर करके उसके माथे पे किस करके वो श्रेया के रूम से निकल जाता है। श्रेया बेखबर गहरी नींद में सो रही थी। दूसरी तरफ इंडिया यहाँ से कोसों किलोमीटर दूर एक आइलैंड पर जहां पर कोसों मील दूर घना जंगल ही जंगल फैला हुआ था। उस जंगल में बने एक सुंदर दो मजले इमारत के अंदर एक रूम में जिसमें पूरा अंधेरा था, उस रूम में एक इंसान रेटिंग चेयर पर बैठा था। उसने पूरे काले कपड़े पहने हुए थे जो कि उस रूम में मौजूद अंदर से मेल खाते थे। वो इंसान इस वक्त अपनी आंखें बंद करके किसी गहरी सोच में गुम था। उसी रूम के बगल वाले रूम में पांच आदमी कंप्यूटर के आगे बैठे थे। उनके हाथ की उंगलियां उस कंप्यूटर के कीबोर्ड पर तेजी से चल रही थी, साथ में उन लोगों के चेहरे से पसीना पानी के बूंद के जैसा बह रहा था। उस रूम का टेम्परेचर बेहद ही हाई था। सब बेहद डरे हुए थे। उन्हें किसी भी कीमत पर अपना काम करना था। अगर कुछ भी देर हुई तो उनको अपनी जान से हाथ धोना पड़ सकता था। वो पांच लोगों बेहद डरे हुए थे। तभी उस रूम का डोर खुलता है और उस रूम में एक आदमी एंटर करता है जिसने इस वक्त पूरे काले कपड़े पहने थे। ये तक उसका चेहरा भी मास्क से ढका हुआ था। उसकी सिर्फ काली गहरी आंखें ही दिखाई दे रही थी जिसमें डर दिखाई दे रहा था। और उस आदमी के वहां एंटर करने से उन पांच लोग जो अपना काम करने में बिजी थे उन पर दबाव बढ़ने लगता है। वो आदमी अंदर आकर उन लोगों पर चिल्लाता हुए कहता है, क्या कर रहे हो तुम लोग? तुम लोगों को जो काम कहा था वो हुआ कि नहीं? उद्धरण चिन्ह डॉट। उन पांच लोगों में से एक आदमी उससे कहता है, बॉस बस कुछ टाइम दे दीजिए, हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। उद्धरण चिन्ह डॉट। उस आदमी की बात सुनकर अभी अंदर हुआ उनका बॉस अपनी खतरनाक आवाज में उससे कहता है, टाइम, टाइम और कितना टाइम चाहिए तुम लोगों को? तुम एक छोटा सा काम नहीं कर सकते और खुद को बड़ा हैकर समझते हो। मुझे एक घंटे के अंदर रिजल्ट चाहिए। किसके लिए तुमको जो करना है करो, अगर काम नहीं हुआ तो मरने के लिए तैयार हो जाओ। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर वो बॉस वहां से चला गया। पीछे छोड़ गया उन पांच लोगों को जो बेहद घबरा गए थे। उनके हाथ कंप्यूटर पर पहले से भी कहीं गुना तेजी से चल रहे थे। शिव जब सिंघानिया मेंशन आता है तो उसे हॉल में ही अपनी पूरी फैमिली बैठी हुई नजर आती है, जिनको देखकर शिव बिना कोई इमोशन के अपने दादू के पास जाके उनके पाँव छूता है। उसके बाद अपने दादी के पैर छुके अपने मॉम को गले लगाता है। उसके बाद हॉल में बैठे बिना किसी की ओर देखे अपने दादी से फ्रेश होकर मिलते हैं कहकर अपनी रूम की तरफ चला गया।
शिव को ऐसे जाता देख शिव के डैड की आंखें नमा हो गई थी, पर वो अपने आंखों में आई नमी जल्दी ही छुपा लेते हैं किसी के भी नज़र में आए बिना, पर उनको ऐसा करते हुए उनकी माँ यानी कि मालती सिंघानिया देख चुकी थी। उनको अपने बेटे को ऐसा देखकर अच्छा नहीं लगती। वो जानती थी सात साल की उस एक घटना के वजह से आज उनके पोते और बेटे में इतनी दूरी आई है। वो अपने मन ही मन भगवान से प्रार्थना करती है कि भगवान प्लीज़ ऐसा कुछ चमत्कार करो कि ये बाप बेटा के बीच की ये दूरी जल्दी से खत्म हो जाए। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव को ऐसे जाते देख चाचा जी अपने बड़े भाई के कंधे पर हाथ रखकर उनको धीर देते हैं। उनको अपने भाई को ऐसा देख बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। वो जानते थे कि उनके बड़े भाई बाहर से दिखने से खुद को नॉर्मल दिखाते हैं, पर खुद के बेटे की बेरुखी उनके सही नहीं जाती थी। पर इस बारे में वो भी कुछ नहीं कर सकते थे। वही चाची जी तो दोनों बाप बेटे के बीच की दूरी देखकर बेहद ही खुश थी। वो बाहर से कुछ भी दिखा नहीं रही थी, पर अंदर से वो कितना खुश थी ये वो ही जानती थी। ये ऐसी क्यों है, ये हम आगे जानेंगे। शिव की फैमिली कल ही इंडिया आ गई थी। शिव के दादाजी ने शिव को आज उनके उस पुश्तैनी सिंघानिया मेंशन में बुलाया था। उनके कहे अनुसार शिव आज से अपनी फैमिली के साथ इसी मेंशन में रहने वाला था। मेहरा मेंशन, श्रेया और उसके डैड स्टडी रूम में बैठकर बातें कर रहे थे। श्रेया उनको केके की डेथ के बारे में बताती है। केके की सवाई सुन के एक पल के लिए तो श्रेया के डैड शौक हो जाते हैं। उनको विश्वास ही नहीं हो रहा था उनका सगा भाई उनके साथ ऐसा भी कर सकता है। फ्रेंड्स, आप सब सोच रहे हो कि रणविजय रॉय के ऐसा क्यों सोच रहे हैं कि उनका सगा भाई के के यानी कि करण कपूर उनका सगा भाई कैसे हो सकता है? तो चलो मैं आपकी ये कंफ्यूजन दूर कर देती हूँ। रणविजय रॉय यानी कि आदित्य रॉय और सिया मेहरा के पति की डेथ हो चुकी है और जैसे ही उनकी आत्मा ने उनके शरीर को छोड़ दिया, उनके शरीर में श्रेया कपूर के डैड यानी कि आलोक कपूर की आत्मा समा गई थी। श्रेया ने रणविजय रॉय की आत्मा को मुक्ति प्रदान करने में हेल्प की थी। उनकी इस धरती पर से कार्यकाल खत्म हो गया था और श्रेया के डैड यानी कि आलोक कपूर को धोखे से मर गया था, इसलिए उनको अपनी जिंदगी जीने का एक और मौका मिला गया था। वो अब अपनी बेटी के साथ हंसी खुशी जिंदगी बिता सकते थे और साथ में उनको अपनी बेटी के कातिलों और खुद के कातिलों को भी उनकी किए की सजा देनी थी। श्रेया और उसके डैड अपनी सच्चाई किसी को भी नहीं बता सकते थे। अगर वो किसी को बताने भी चाहे तो भी बता नहीं सकते थे। वो प्रकृति और बागवान के इस निर्णय की अवहेलना नहीं कर सकते थे और वो चुप रहकर उनको जो दूसरी जिंदगी दी है, जिसके पीछे कोई कारण है, उसको पूरा कर सकते हैं। श्रेया अपने डैड से कहती है, डैड अब तो आप बिल्कुल ठीक हो गए हो, आप जल्दी ही अपने पैरों पर खड़े हो जाएंगे। उसके बाद हम रिया, राज और आराधना को उनके किए की सजा देंगे। मैं अब और वक्त नहीं गवा सकती, जल्दी से अपना बदला लेके मैं अपनी जिंदगी खुशी से जीना चाहती हूँ। उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया की बात पर उसके डैड भी सहमति जताते हैं। वो भी यही चाहते थे और जब से उनको पता चला है कि रिया उनकी नहीं बल्कि उनके भाई की बेटी है, जिसे आराधना ने धोखे से ये उनकी ही बेटी है ये कहा था, अब वो उन दोनों को और साथ में राज को उसके किए की बेहद बड़ी सजा देने वाले थे। वो मन में ही कहते हैं, आराधना, रिया और राज, अब तुम लोग मेरा वो रूप देखोगे जिसके बारे में तुम लोगों ने कभी सोचा भी नहीं होगा।
उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया और उसके डैड थोड़ी देर कुछ बातें करते और फिर स्टडी रूम से निकल जाते हैं। श्रेया अपने डैड से बात करके सीधा अपनी मॉम की कंपनी मेहरा इंडस्ट्री चली जाती है। वो मेहरा इंडस्ट्री में सीईओ की प्राइवेट लिफ्ट से सियाजी के केबिन में चली जाती है। उसको किसी ने भी सीईओ केबिन में जाते नहीं देखा था। सिया ने इस वक्त अपने चेहरे पर ब्लैक मास्क लगाया था। श्रेया जब अपने मॉम की केबिन में एंटर करती है तो देखती है कि उसकी मॉम कुछ डॉक्यूमेंट्स देख रही है। वो इस वक्त बेहद ही सीरियस लग रही थी। जब सियाजी को लगता है कोई उनके केबिन में बिना परमिशन एंटर कर चुका है तो उनको बेहद गुस्सा आता है। वो गुस्से से ऊपर देखती है और जब उनको अपने सामने उनकी प्यारी और लाडली बेटी श्रेया देखती है तो उनके चेहरे पर थोड़ी देर पहले जो गुस्सा था वो चुटकियों में गायब हो जाता है। उसकी जगह उनके चेहरे पर बड़ी स्माइल ने ले ली थी। सिया जी श्रेया को देखकर खुश होकर उसको बैठने को कहती है। सिया जी बड़ी ही खुशी से श्रेया की तरफ देखकर कहती है, अच्छा हुआ बेटा तुमने कपूर इंडस्ट्री का प्रपोजल ठुकरा दिया। उनकी कंपनी बैंक करप्ट हो गई है, उनके शेयर भी तेजी से गिर रहे हैं। अगर हमने उनके साथ पार्टनरशिप की होती तो हम बड़ी परेशानी सहनी पड़ती। सिया जी इतना कहकर चुप हो जाती है। उनके चेहरे पर उदासी दिखाई दे रही थी, जिसे देख श्रेया अपने मॉम के हाथ पर हाथ रख उनसे कहती है, मॉम क्या हुआ, आप उदास लग रही हो? उद्धरण चिन्ह डॉट। सिया जी श्रेया के सवाल से उसकी तरफ देखकर कहती है, कुछ नहीं बेटा, बस मैं यही सोच रही थी कि अभी आलोक कपूर होते तो उनकी कंपनी की ये कंडीशन नहीं होती। आज मुझे अपने उस दोस्त की बेहद याद आ रही है। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर वो चुप हो जाती है और अपनी नम आंखें साफ करती है। श्रेया अपने मॉम की तरफ देखकर उनको धीर देती है और फिर उनसे कुछ कहती है, जिससे अभी सियाजी का चेहरा सैड था उस पर एक बड़ी सी मुस्कान दिखाई दे रही थी। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, आप सबको आज का एपिसोड कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताना। एपिसोड अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब भी करना ना भूलना। कल मिलते हैं फिर एक नए एपिसोड के साथ। आगे क्या होगा जानने के लिए ज़रूर सुनिए कल का episode. Friends, thank you for watching.